नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। पूर्ण लॉकडाउन की ओर बढ़ रहा झारखंड, 15 जनवरी के बाद होंगे हालात। झारखंड में तेजी से बढ़ रहे कोरोना संक्रमण को देखते हुए मुख्यमंत्री hemant soren ने सभी जिलों में कई तरह की पाबंदियां लागू कर दी है। सभी school, college, park, gym, stadium बंद कर दिए गए हैं। बता दें, दुकानें रात आठ बजे के बाद हर हाल में बंद रहेंगी। सरकारी और निजी कार्यालय पचास प्रतिशत कर्मचारियों के साथ खोले जाएंगे। अब इस बीच अहम सवाल यह उठता है कि आखिर झारखंड में कब ऐसा हालात पैदा होगा जब पूर्ण लॉकडाउन लगाने की नौबत आ सकती है। बता दें, इस प्रश्न का जवाब झारखंड सरकार या केंद्र सरकार ही दे सकती है। लेकिन एक खबर के मुताबिक राज्य सरकार और केंद्र सरकार नियमानुसार बीस हजार कोरोना संक्रमण के मामले सामने आने के बाद लॉकडाउन लगाने की पहल कर सकती है। इस नियम का हवाला खुद मुंबई की मेयर किशोरी ने भी दिया है। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार और केंद्र सरकार के नियमानुसार मुंबई में कोविड नाइन्टीन के मामले बीस हजार आने पर संपूर्ण लॉकडाउन लगाया जा सकता है। बता दें, स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी आंकड़े के अनुसार झारखंड में एक जनवरी को एक हज़ार सात नए केस, दो जनवरी को एक हज़ार संतावन, तीन जनवरी को चौदह सौ इक्यासी, वहीं चार जनवरी को छब्बीस सौ इक्यासी संक्रमित की पहचान हुई है। यानी मंगलवार को अकेले ही रांची से ग्यारह सौ छियानवे नए संक्रमित की पहचान हुई है। अगर इस रफ्तार पर गौर करें तो पंद्रह जनवरी से पहले ये हालात ऐसे बन सकते हैं कि सरकार पूर्ण लॉकडाउन पर निर्णय लेने के लिए विवश हो जाए। ऐसे में हमें आप बताएं कि क्या पूर्ण लॉकडाउन बीस हजार कोरोना संक्रमण के मामले आने के बाद ही लगाने चाहिए या इससे पहले पूर्ण लॉकडाउन लगा देना चाहिए। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य दें। झारखंड में 9 और 10 जनवरी को बारिश, बढ़ेगी ठंड। झारखंड में आगामी 9 जनवरी को बारिश हो सकती है। यह बारिश अगले दिन यानी 10 जनवरी को भी जारी रह सकती है। मौसम विभाग ने राज्य के कुछ इलाकों में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की संभावना जताई है। वहीं जनवरी माह में ठंड का असर लंबे समय रहने का अनुमान है। झारखंड में सेतु गाइड का होगा चयन, ड्रॉप आउट बच्चों को पढ़ाएंगे। कोरोना के कारण स्कूल छोड़ चुके बच्चों को सेतु गाइड पढ़ाएंगे। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद की निदेशक किरण कुमारी पासी ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों तथा जिला शिक्षा अधीक्षकों को इसे हर हाल में एक से दो दिनों में शुरू करने के निर्देश दिए हैं। साथ ही गाइड के चयन में प्रखंड शिक्षा समिति की स्वीकृति की अनिवार्यता खत्म कर दी गई है। बता दें, निदेशक के अनुसार सेतु गाइड का चयन संबंधित तय किए गए विद्यालय के विद्यालय प्रबंधन समिति द्वारा किया जाना था, जिस पर प्रखंड शिक्षा समिति की अनुशंसा आवश्यक थी। इसमें अब स्पष्ट किया गया है कि आउट ऑफ स्कूल बच्चों को विशेष प्रशिक्षण उपलब्ध कराने के लिए समय की कमी को देखते हुए सेतु गाइड का चयन तीन माह के लिए करते हुए कार्यक्रम का क्रियान्वयन शुरू करे।
अस्सी क्विंटल धान बेचने वाले किसानों का राशन कार्ड रद्द। गुमला के बिशुनपुर प्रखंड के बनारी स्थित लैब्स में 80 क्विंटल धान बेचने वाले इकसठ किसानों को जिला दंडाधिकारी कार्यालय ने नोटिस निर्गत कर राशन कार्ड सरेंडर करने की बात कही है। नोटिस में बताया गया है कि जिन व्यक्ति के पास पाँच एकड़ से अधिक सिंचित एवं दस एकड़ से अधिक असिंचित भूमि है, वैसे लोगों को खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत राशन नहीं दिया जाएगा। आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ का राज्य सम्मेलन स्थगित। झारखंड राज्य समाज कल्याण आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ का राज्य सम्मेलन स्थगित कर दिया गया है। बता दें, संघ के प्रदेश महासचिव अशोक कुमार सिंह नयन ने कहा कि दूसरा राज्य सम्मेलन 9 और 10 जनवरी को चाईबासा में होना था, लेकिन कोरोना महामारी के बढ़ते मामलों को देखते हुए सम्मेलन स्थगित कर दिया गया है। कोरोना मामलों में कमी आने के बाद सम्मेलन की तिथि की घोषणा की जाएगी। रांची में 90 प्रतिशत मामले ओमिक्रोन वेरिएंट के स्टडी में हुआ खुलासा। रांची में कोरोना के जो नए मामले मिले हैं, उनमें औसतन 90 प्रतिशत ओमिक्रोन वेरिएंट के हैं। रांची के राज हॉस्पिटल के छह डॉक्टरों की टीम ने हालिया 10 दिनों में 250 मरीजों के स्टडी के आधार पर इसका खुलासा किया। बता दें, उन्होंने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि जाँच के अभाव में हम इसे नज़रअंदाज कर रहे हैं, जबकि मरीजों में बीमारी के तकरीबन सभी लक्षण वही हैं जो महाराष्ट्र और दिल्ली में पाए गए ओमिक्रोन वेरिएंट के मरीज में मिले हैं। कोरोना से निपटने के लिए रांची सदर अस्पताल कितना तैयार, उपायुक्त ने लिया जायजा। कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए रांची जिला प्रशासन तैयारी में जुट गया है। बता दें, रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने मंगलवार को सदर अस्पताल का जायजा लिया। सदर अस्पताल में पार्किंग की व्यवस्था को लेकर उपायुक्त ने खासी नाराजगी जताई। उन्होंने जूनियर इंजीनियर को स्पेस वेस्टेज को लेकर जमकर फटकार लगाते हुए जल्द से जल्द व्यवस्था दुरुस्त करने का आदेश दिया। बता दें, सदर अस्पताल के सभी फ्लोर का निरीक्षण करते हुए सिविल सर्जन को अस्पताल में बेड की संख्या बढ़ाने का निर्देश दिए। गुमला का अंजना धाम को विश्व पटल पर स्थापित करने में लगा प्रशासन। गुमला के उपायुक्त शिशिर कुमार सिन्हा ने कहा है कि अंजना धाम को विश्व के मानचित्र पर स्थापित करना है, इसके लिए गुमला प्रशासन प्रयास कर रहा है। अंजना धाम का विकास हो रहा है, अगर कुछ कमियाँ हैं तो उसे भी दूर किया जाएगा। प्रशासन का प्रयास है कि अंजना धाम में दूसरे जिले समेत अन्य राज्य के सैलानी आए, इससे स्थानीय स्तर पर रोजगार के अवसर लोगों को मिलेंगे। छोटी मोटी दुकान कर लोग अपनी जीविका चला सकेंगे। गोइलकेरा में बीजेपी के पूर्व विधायक पर नक्सली हमला, दो बॉडीगार्ड शहीद। पश्चिमी सिंहभूम जिले के अति नक्सल प्रभावित क्षेत्र गोइलकेरा थाना क्षेत्र के झिलरुआ गांव में मंगलवार को भाजपा के पूर्व विधायक गुरुचरण नायक पर नक्सलियों ने हमला किया। हालांकि पूर्व विधायक ने भीड़ में घुसकर किसी तरह जान बचाने में कामयाब हुए। बता दें, इस दौरान नक्सलियों ने पूर्व विधायक के दो बॉडीगार्ड की गला रेत कर हत्या कर दी। वहीं एक बॉडीगार्ड जान बचाने में सफल रहा। दरअसल पूर्व विधायक झिलुरुआ गांव स्थित प्रोजेक्ट विद्यालय के स्थापना दिवस पर आयोजित खेल कूद समारोह में भाग लेने गए थे।
झारखंड में सोमवार को चौदह सौ इक्यासी नए केस मिले, जबकि 104 मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड में सोमवार के आंकड़े के अनुसार कुल एक्टिव केस की संख्या बावन सौ इक्कीस है। भारत में पचास हज़ार नौ सौ सैंतालीस नए केस मिले, जबकि छब्बीस हज़ार छः सौ बयालीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख छियानवे हज़ार छः सौ अंठावन है। आज का कोरोना अपडेट जानने के लिए शाम पाँच बजे का वीडियो देखना ना भूले। सिमडेगा में उग्र ग्रामीणों ने पूर्व नक्सली की हत्या कर शव को जलाया। सिमडेगा जिला अंतर्गत केलेबिरा थाना इलाके के बेसरा जारा बाजार के निकट मंगलवार को लगभग दो बजे के करीब सैकड़ों उग्र ग्रामीणों ने पूर्व नक्सली की हत्या कर शव को जला दिया। बता दें, उग्र ग्रामीणों ने पूर्व नक्सली की मां और पत्नी के सामने ही हत्या कर शव को जला दिया। पूर्व नक्सली द्वारा जंगलों से लकड़ी की कटाई को लेकर ग्रामीण काफी दिनों से नाराज थे। कोडरमा में स्कूल, कॉलेज व पार्क हुए बंद। कोरोना संक्रमितों की संख्या में लगातार हो रहे इजाफे पर अंकुश लगाने के उद्देश्य से राज्य सरकार ने मंगलवार से राज्य में मिनी लॉकडाउन लागू किया है। इसके तहत कई चीज़ों को बंद किया गया है, वहीं कई चीज़ों में शर्त के तहत छूट भी दी गई है। इसी कड़ी में मंगलवार को कोडरमा में इसका असर देखने को मिला। बता दें, शहर के एकमात्र चिल्ड्रन पार्क सहित जिम और शैक्षणिक संस्थानों में ताला लटक गया। हालाँकि कुछ शैक्षणिक संस्थान 50% कर्मियों के साथ ऑफिशियल कार्य के लिए खुले रहे। लातेहार में जंगली कंद खाने से दो की मौत, तीन साल की बच्ची की हालत नाजुक। झारखंड के लातेहार जिले के बरियातू प्रखंड क्षेत्र की बालूभांग पंचायत अंतर्गत गम्हरिया टोला निवासी पचन गांझू व उनकी बहू फगुनी देवी की मौत जंगली गेठी खाने से हो गई, जबकि तीन वर्षीय बच्ची की हालत गंभीर है। इसका इलाज लातेहार सदर अस्पताल में चल रहा था। मां की मौत के बाद परिजन बच्ची को अपने साथ घर ले गए। माकपा नेताओं ने बताई झारखंड पंचायत चुनाव टालने की वजह। झारखंड के बोकारो जिले के गोमिया में माकपा प्रखंड कमेटी की बैठक विनय महतो की अध्यक्षता में मंगलवार को संपन्न हुई। माकपा नेताओं ने झारखंड में पंचायत चुनाव दलीय आधार पर अविलंब कराने की मांग की। इन्होंने कहा कि सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम के कारण पंचायत चुनाव टालना जनता के साथ धोखा है। उन्होंने पंचायत चुनाव दलीय आधार पर कराने की मांग की। माकपा के राज्य सचिव मंडल सदस्य रामचंद्र ठाकुर, राज्य कमेटी सदस्य श्याम सुंदर महतो उपस्थित थे। झारखंड में दिशा एक्ट झारखंड से महिलाओं को मिलेगा न्याय। झारखंड देश के उन 16 राज्यों में शामिल है जहां महिलाओं के खिलाफ ज्यादा हिंसा होती है। बता दें, इन घटनाओं को रोकने को लेकर सरकार सख्त कानून बनाने जा रही है, जिसका ड्राफ्ट आउट तैयार हो चुका है। आंध्र प्रदेश में दिशा एक्ट नाम से वर्ष 2019 में पारित अधिनियम की तर्ज पर यह कानून बनाने की तैयारी में है। मुख्यमंत्री hemant soren के निर्देश पर न सिर्फ इसका ड्राफ्ट हो चुका है, बल्कि इस पर विधि विभाग की मंजूरी भी मिल चुकी है।
बता दें, फाइल वर्तमान में गृह विभाग के पास है, जहां समीक्षा के बाद इसे कैबिनेट की मंजूरी के लिए भेजा जाएगा। इसके बाद आगामी बजट सत्र में इसे सदन में रखा जाएगा। उम्मीद है राज्य सरकार वर्तमान वर्ष में ही दिशा एक्ट झारखंड के रूप में कड़ा कानून लागू कर देगी। झारखंड में मृत्यु दर 0.08 प्रतिशत। कोरोना की तीसरी लहर में झारखंड में संक्रमित मरीजों की संख्या में तेज रफ्तार से हो रही वृद्धि के बीच एक राहत भरी भी खबर है। बता दें, इस लहर में भले ही कोरोना संक्रमित की दर अधिक है, लेकिन मरीजों की मौत कम हो रही है। राज्य में पिछले पंद्रह दिनों में सत्तावन सौ तैंतालीस नए संक्रमित की पहचान हुई है, जिनमें पाँच मरीज की मौत हुई। ये सभी मरीज अन्य गंभीर बीमारियों से भी ग्रसित थे। बता दें, नई लहर में मिले संक्रमितों में मृत्यु दर महज जीरो पॉइंट जीरो आठ प्रतिशत है। जेपीएससी मामले पर हाई कोर्ट में हुई सुनवाई। झारखंड हाई कोर्ट के justice doctor S N Pathak की अदालत में छठी जेपीएससी नियुक्ति में आरक्षण को लेकर दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने इस मामले में जेपीएससी से जवाब मांगा है। इस संबंध में रवि कुमार मंडल की ओर से हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। इस मामले में अगली सुनवाई चार सप्ताह बाद होगी। अदालत को बताया गया कि प्रार्थी बीसी वन कैटेगरी से आता है, इसके अलावा दिव्यांग है, उन्हें आरक्षण का लाभ देते हुए चयन किया जाना चाहिए, जबकि उनका अंक भी अंतिम चयनित अभ्यर्थी से ज़्यादा है। हाई कोर्ट में दो दर्जन से ज़्यादा कर्मचारी संक्रमित। कोरोना की तीसरी लहर ने अब झारखंड में पूरी तरह से दस्तक दे दी है। बता दें, कोरोना की तीसरी लहर जहां आम लोगों पर भारी पड़ रही है, वहीं अब इसने अपना प्रकोप हाई कोर्ट के कर्मचारियों पर भी दिखाना शुरू कर दिया है। बता दें, झारखंड हाई कोर्ट के कई कर्मचारी अब कोरोना की चपेट में आ चुके हैं। झारखंड हाई कोर्ट में भी कोरोना संक्रमण अपना पांव पसार रहा है। अभी तक कुल 28 हाई कोर्ट कर्मी कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। जल्द खत्म होगा ओमिक्रोन का प्रभाव। डेनमार्क की एक वैज्ञानिक ने अपने शोध में पाया है कि भले ही अभी ओमिक्रोन तेजी से फैल रहा है, लेकिन ये ज़्यादा वक्त तक टिक नहीं पाएगा और दो से तीन महीने में इसका प्रभाव पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। लेकिन इसी के साथ साथ इस वैज्ञानिक ने एक और दावा किया है कि जो सच में लोगों को बड़ी राहत देने वाली है। बता दें, वैज्ञानिक ने दावा किया है कि ओमिक्रोन जितनी तेज़ी से आया है उतनी ही तेज़ी से जाएगा, लेकिन इससे भी अच्छी खबर यह है कि यही ओमिक्रोन कोरोना के तमाम वेरिएंट को खत्म भी कर देगा। पीयूष गोयल ने कपड़ा व्यापारियों के साथ की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। कपड़े पर जीएसटी की दरों में वृद्धि के मुद्दे पर कैट के आग्रह पर केंद्रीय वाणिज्य एवं वस्त्र मंत्री पीयूष गोयल ने मंगलवार को देश के सभी राज्यों के प्रमुख कपड़ा संगठनों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की। इसमें कैट के राष्ट्रीय महामंत्री प्रवीण, राष्ट्रीय सचिव सुरेश ने जीएसटी कर वृद्धि को स्थगित कराने पर केंद्रीय वाणिज्य एवं वस्त्र मंत्री पीयूष गोयल को धन्यवाद दिया। वहीं इस दौरान व्यापारी नेताओं ने मंत्री पीयूष गोयल से कपड़े पर कर की दर में वृद्धि को वापस लेने की अपील की।
एचईसी मजदूर राजभवन मार्च के लिए घर घर पर्चा बांटेंगे। एचईसी बचाओ मजदूर जनसंघर्ष समिति के आह्वान पर 6 जनवरी को एचईसी कर्मी सामाजिक संगठन, झुग्गी झोपड़ी संघ, व्यवसायी संघ 6 जनवरी को धुरवा गोलचक्कर से राजभवन तक मार्च करेंगे। इसकी तैयारी को लेकर श्रमिक संगठनों ने नेहरू पार्क, एफएफपी गेट श्रमिक संगठनों के कार्यालय में बैठक कर मार्च को सफल बनाने की रणनीति बनाई। झारखंड में तीन करोड़ डोज का आंकड़ा पार। झारखंड में कोरोना के तेजी से बढ़ते मामले के बीच राहत वाली खबर यह है कि राज्य ने कोरोना के तीन करोड़ डोज का आंकड़ा पार कर लिया है। बता दें, पहली और दूसरी डोज मिलाकर तीन करोड़ बावन हजार एक सौ तिरासी डोज हो गई है। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने ट्वीट कर एक खुशी जाहिर की है। डायन बिसाही में आंख फोड़ने के चार आरोपियों को जेल। झारखंड के गुमला जिले के सिसई थाना के लकेया गांव में डायन बिसाही में गांव के कुछ लोगों द्वारा एक जनवरी की रात को दो सगे भाइयों को बिजली के खंभे से बांधकर पिटाई के बाद एक युवक की आंख फोड़ दी गई थी। बता दें, सोमवार को जिला विधिक सेवा प्राधिकार के सचिव आनंद सिंह गांव पहुंचे। इस दौरान उन्होंने परिवार के एक एक व्यक्ति से घटना की जानकारी ली और अधिकारियों ने पीड़ित परिवार को सरकारी योजनाओं का लाभ दिलाने का आश्वासन दिया। इधर जानलेवा हमला करने के चार आरोपियों को गिरफ्तार कर सोमवार को जेल भेज दिया गया है। कोरोना काल में जेब से खर्च कर फंस गए हेडमास्टर। झारखंड के सरकारी स्कूलों में खर्च की गई राशि के भुगतान में पेच फंस गया है। बता दें, अप्रैल 2021 के बाद स्कूलों में जो राशि थी उसे राज्य सरकार के निर्देश के बाद वापस कर दी गई और बैंक खाते में जीरो बैलेंस कर लिया। इस दौरान नौ माह में कई ऐसे मौके बने जिसमें स्कूल को राशि खर्च करनी पड़ी। बता दें, स्कूलों के प्रधानाध्यापक और शिक्षकों ने आपसी सहयोग से राशि खर्च की और काम करवाने के बाद भुगतान किया। अब राज्य सरकार राशि देने को तैयार है, लेकिन जिसमें काम किया है या जिस दुकान से सामान आया है उसके नाम पर ही चेक देने की बात हो रही है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दे। Thank you.